दोस्तो क्या आपने कभी सोचा है कि इस नेल कटर में इस गोल सी चाकू जैसे दिखने वाली चीज़ का क्या नाम होता है टीवी एंटेने का फेस हमेशा साउथ इस डारेक्शन में ही क्यों होता है और इंडियन क्रिकेट टीम की जर्सी पर ये 3 स्टार्स क्यों बने होता है हब क्योंकि हम मेंसे अधिकतर लोग रोजाना अकसर ऐसी कई चीज़े देखता है लेकिन इनके पीछे का रियल परपस हम मेंसे अधिकतर लोग नहीं जानते है तो इस वीडियो में हम ऐसी कुछ चीज़ों और उनके पीछे चुपे रियल परपस के वारे में जानेंगे दोस्तो जीन्स में बनी हुई छोटी जी पॉकेट को फिफ्ट पॉकेट कहा जाता है वैसे तो लोग इस पॉकेट में कॉईन्स बस के टिकेट वागेरा रख लेता है लेकिन इस पॉकेट को जीन्स में बनाने का असल परपस तो पॉकेट वाचेस को संभाल कर रखना था दरसल 18 सेंचुरी में जीन्स गोल्ड माइनर्स की फेवरेट पैंट हुआ करती थी और उस समय सबसे कीमती चीज जो वो अपने पास सकते थे वो थी पॉकेट वाच इस फिफ्ट पॉकेट में महेंगी और कीमती घडियां सेफ रहती थी यही वज़ा है कि तब से अब तक जीन्स में ये फिफ्ट पॉकेट बनाई जाती है सोडा कैंस के पॉप टैप पर बना हुआ चोटा सा होल सोडा कैंस के उपर बने हुए पॉप टैप से आप कैंस को आसानी से उपन कर लेते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि पॉप टैपर बने हुए इस छोटे से होल का क्या परपस होता है दरसली होल कैंस के अंदर स्ट्रॉड डालने के लिए होता है जिस तरह से आप किसी फ्रूटी में स्ट्रॉड डालता है ठीक उसी तरह कैंस में भी स्टोर डालने के लिए ये छोटा होल पना होता है आप लोग टूथपिक को इस्तेमाल करते होंगे नेकिन क्या आपने के भी सोचा है कि टूथपिक के ऊपर इस्ते पर डिजाइन क्यों बनी हुई होती है ताकि वो टूथपिक गंदी न हो और उसे दुबारा इस्तेमाल किया जा सके आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि आपके जीन्स में साइट पर लगे हुए बटन्स सिर्फ स्टाइल या फैशन के लिए नहीं होते बल्कि इन बटन्स को लगाने का अपना एक परपस होता है जहांसे जीन्स के फट जाने के ज़ादा चांज़स होता है जब जीन्स के पैंट का चलन हुआ था तब ये पैंट working class, जसा labourers, miners और फार्मर्स की पसंदीदा पैंट बन गई थी लेकिन इस class के काम करने के तरीके से pen के फटने के ज़्यादा जांसे सा होते थे इसलिए pen को फटने से बचाने और उसकी shelf life को बढ़ाने के लिए ये buttons जीन्स में लगाए जाते है Pants की cap में बना हुआ छोटा सा hole पचपन में जब से आप लोगों ने लिखना शुरू किया होगा तब से आपके मन में ये सवाल जरूर होगा कि pens की cap में ये छोटा सा hole क्यों होता है आपको जानकर हैरानी होगी कि pen की cap पर बने हुए इस hole का एक बहुत बड़ा परपस होता है pen के manufacturers ने पहले से अंदज लगा लिया था कि छोटे बच्चें इस cap को निगल सकते हैं जिससे suffocation हो सकता है और तो और death भी हो सकती है अगर कोई बच्चा by chance cap निगल भी लेता है तो cap में hole होने से lungs को सांस लेने में कोई परिशानी नहीं होगी इस hole को preventive measures की वज़े से बनाये गया था दोस्तो क्या आपको पता है आपकी TV antenna का face किस direction में होता है असल में दोस्तो TV antenna का face हमेशा south east direction में होता है दरसल दोस्तो TV antenna satellite से signal receive करके हमें TV पर वीडियो की form में दिखाता है और इस satellite भी south east direction में signal भीसती है और अपके साथ खुद भी reward यानी घूमती रहती है हम सबी बचपन से shoes पहनते आ रहे हैं आपने notice क्या होगा कि आपके shoes में side की तरफ दो holes बने वे होता है कुछ लोगों को लगता है कि ये holes fashion के लिए या air flow के लिए होता है ये दो holes भी बाकी के holes की तरह laces को बांदने के लिए होता है लोग अपने size के हिसाब से shoes को holes के मदद से बांद सकते हैं जिससे उन्हें shoes का भैतर fit मिल जाता है और running करने में कोई problem नहीं होती नमर 10, notebook में बने हुए side वाले margins आप लोगों ने अपनी copies में बने हुए side वाले margins को देखा होगा ज्यादे तो लोगों को लगता है कि ये margins points number डालने या teachers के remarks लिए होता है लेकिन असल में ये margin आपके काम को खराब या फटने से बचाने के लिए होता है पुराने जमाने में papers को अकसर चुहे खा लेते थे या फिर गिला होने की वज़े से paper खराब हो जाते थे ये margins paper में तब ही से बनाय जा रहे हैं ताकि अगर चुहे side से खा भी ले तो बीच में लिखा हुआ काम खराब या फटना जाए number 9, keyboard के letters की arrangement आप लोगों ने keyboard के letters की arrangement तो देखी ही होगी क्या आप लोगों ने कभी सोचा कि ये arrangement order में क्यों नहीं होती असल में जब पहला keyboard बनाया गया था तब वो एक type writer की form में invent हुआ था और तब उसके letters की arrangement alphabetical order में ही थी लेकिन alphabets order में होने के वज़े से typing करने वाले की speed automatically इतनी fast हो गई थी कि type writer के keys की तारे आपस में उरजना शुरू होने लगी थी इसलिए बाद में keyboard के manufacturers ने keys को randomly arrange करना शुरू कर दिया जो कि आज भी trend में है number 8, cars में लगे हुए detachable headset ये तो लोगों को अच्छी तरह पता है कि cars की sheet के headrest को आप अपनी सहुलित के हिसाब से adjust कर सकते हैं लेकिन सवाल यह है कि ये headrest आसान इसे निकल के उचाता है और इसमें जोड़ी rods का क्या काम हो सकता है तो दोस्तो इन headrest को detachable बनाने के पीछे बहुत बड़ा मकसद होता है वो यह कि अगर आप लोग गाड़ी के अंदर फश जाते हो तो इस headrest को निकाल कर इसकी help से आप window तोड़ के बाहर निकल सकता है number 7, iPhone के camera lens और flash के बीच में मौझूद एक black dot दोस्तो गर आपने कभी गौर किया हो तो iPhone के back camera की lens और flash के बीच एक black dot होता है क्या आप जानते हैं कि इसका क्या काम होता है असल में ये black dot microphone होता है जो वीडियो recording के दोरान background में होने वाले shore को eliminate करता है यानि के हटा देता है और एक अच्छे sound quality को capture करने में help करता है number 6, पिज़ा के बीच में लगी हुई plastic की एक छोटी सी table जैसे दिखने वाली चीज कभी कबार लोग जब pizza order करते हैं तो पिज़ा के बीच में एक plastic की छोटी सी table जैसी चीज लगी होती है असल में ये चीज एक stand की तरह काम करती है जो pizza को उसके box से दूर रखता है ताकि pizza की toppings खराब न हो पाए और जब आपको pizza मिले तो सारी toppings अपनी जगे पे लगी हुई हो ना कि pizza box के ढकन पे number 5, keyboard के F और J कीस पर उठे हुए निशान क्या आप जानते हैं कि keyboard के F और J पर उठे हुए निशान क्यों बने होते हैं दरसले निशान आपकी typing speed को बढ़ाने के लिए लगाए गये थे जब आप अपने left hand की index finger को F पर रखते हैं तो आपका left hand ASD को आराम से cover कर लेता है टीक इसी तरह जब आप अपने right hand की index finger को J पर रखते हैं तो आपके right hand J के साथ वाली कीस को cover कर लेता है और आपके thumb space bar को cover कर लेता है ये उठे हुए निशान अपने आपको feel करा देते हैं कि कौन सा हाथ किस direction में चलना चाहिए इस तरह से आपको type करते हैं वक की बोर्ड पर बार बार देखने की जरुवत नहीं होती जिससे आपकी speed automatically बढ़ जाती है इरफोंस में बने हुए extra holes इरफोंस में बने हुए holes तो जाहर है कि speaker का का काम करते हैं लेकिन बाकी के extra holes side में क्यों बने होते हैं दरसल ये extra holes एर पास करने के लिए बनाये जाते हैं जिससे speaker का diaphragm अच्छे से move कर सके इन holes से sound का transmission इजी हो जाता है और sound की quality अच्छी हो जाती है लेप्टॉप के charger में लगी हुई cylinder जैसी चीज लेप्टॉप के charger में charging jack के पास जुड़े इस cylindrical चीज को ferrite bead का हचाता है इस ferrite bead का laptop के सई से काम करने में बहुत important role होता है असल में laptop का हर unit radio frequencies की वज़े से काम करता है और इसकी charging cable एक antenna की तरह काम करती है जो laptop के vibrations को radio frequencies की रूप में broadcast करके interference create करती है इस ferrite bead में magnetic iron oxide होता है जो radio frequencies को एक दूसरे से interfere करने से रोकता है और इससरा laptop smoothly काम करता है इंडियन cricket team की jersey पर बने हुए 3 stars इंडियन cricket team और इसकी uniform सभी को पसंद है लेकिन क्या आप लोगों ने कभी इनकी uniform की बारी के उको देखा है इंडियन cricket team की टी-shirt के chest पर 3 stars बने होते है क्या आप जानते हैं 3 stars का क्या मतलब है असल में दोस्तों ये 3 stars ये बताते हैं कि इंडियन cricket team ने अब तक 3 world cup जीते हैं जिसमें से 2 ODI के हैं और एक T20 का है दोस्तों नेल कटर के साथ attached units दोस्तों नेल कटर इस्तेमाल करते वक्त अकसर आप लोगों के मन में ये सवाल आता होगा कि इसके साथ attached चीजों का purpose आखिर है क्या लेकिन कहता है ना कि हर एक चीज का कुछ न कुछ परपस होता है तो इस गोल चाकू जैसे दिखने वाले चीज का भी purpose होता है असल में ये गोल चाकू bottle opener का का काम करता है तो दोस्तों आप हमारी बाकी के ये amazing facts वाले वीडियो भी देख सकता है क्योंकि ये वीडियो यही खतम होती है लेकिन प्लीज इस चैनल को subscribe करके हमें support करो और comment करके बताओ के वीडियो कैसी लगी Thank you for watching